गंडापुर्टा गंडारा गंडापुर्टा गंडारा एक नम्बरी कलाकार है नामी है नोटन की बाज बड़े बड़े सपने वो देखे जाने माने गाउं समाज कितना भी हो जाए नाम बने नहीं विद्या बिनकाम कितना भी हो जाए नाम बने नहीं विद्या बिनकाम गंगापुर्का गंगाराम जी इस वक्त पुनजानी बहुत तकलीत में अगड़ आप मेरी एक फिल्म साइन कर दे तो यह डूपता हुआ पुंजानी पहड़ने लगेगा अब देखो यह पुंजानी यह लेटर से कितना पैसा क्याश कड़ाता है और क्या क्या करता है गंगाराम बंबई में अपना घर मुबारक हो मेरी तरफ सभी बहुत-बहुत बदाई अरे अपना वो घर अच्छा था क्यों वहां साथ था यहा था बीया आदत पढ़ जाएगी जुह आगे बढ़ते हैं उनको तो पड़ाव बदलना ही पढ़ता है जिह हो हमरे गंगाराम के देखे khati कित्णा भीडिन अब हुब हुए जमा हो गया है है हमरे गंगाराम है हमरे गाओं के वो आइसे है ने गंगा कि तुम कह आ गाओं ज तो अरे का बात करें रामिलन भाईया देखिए जितना आपको अपनी इजयत का फिकर नहीं है उससे जादा कहीं हमको अभार इजयत का फिकर है और यह तो हम कब कभूल भाल गए हैं आप कहा बात कर रहे हैं दो फाइदे कौन-कौन से पहला ये कि मेरी संस्था के लिए आपक असथा पितो कि देखो पढ़ लिखकर ही इंसान कितना आगे पहुंच सकता है कि अगरा अगरा जी आई सर नमस्ते जी नमस्ते मैं आप इक अजार कर रहता यह लिजी आपकी स्क्रिप्ट मेरा सिस्ट नारा वह आपको पढ़कर सुनाएगा जरा आप डायलोग याद कर लि यह देखिए हम मिट्टी से बने हैं इसी मिट्टी में मिल जाएंगे ना कुछ लेकर आये हैं ना कुछ लेकर जाएंगे फिर यह तेरा मेरा क्यों यह घमंड क्यों अरे वागंगा राम जी आप तो एकदम फर्राटे के साथ पढ़ सकते हैं अजी पढ़ने नहीं लिखने लगा हूं हाँ आज ही मैंने अपने घाओ एक चिठील किये तुम्हारी लगन और तुम्हारी मेनत पर मुझे फक्र है कि अब प्रॉड आप नमस्ते सर अच्छा मैं चलता हूं आप डायलाव याद कर लीजिए मुझे सेट पर जाना है ओके सर ठीक है प्यारे तो गत गणा जी आपका और साधना जी का इंडन एरलेंड से टिकेट कनफर्म है और तुम्हारा महरा क्यों मैं तो क्यों आज शूटी नहीं है क्या हाँ दस दिन की छुटी ले लिए मतलब आप गाउं जा रहे हैं हाँ पड़ी मुश्किल से प्रोडूसर आपको राजी किया है गाउं जाना भी है वहां के लोग बहुत बेचयाने मिलने के लिए और आप मैं भी देखते देखते कैसे दो साल निकल गए बेचयान हो सबसे मिलने के लिए या किसी एक से सबसे और इस एक से भी आपका सच बोलना मुझे बहुत अच्छा लगता है सोचिए आपके लोग इस पर आप से मिलेंगे तो कितने खोश होंगे मैं भी यही चाहती हूँ कि आपने जो कुछ भी हासिल किया है वो सब कुछ अपने लोगों के साथ बाटे है साथना जी मैंने आज तक जो कुछ भी हासिल किया है वो सब आपने ही तो दिया है आपने मुझे वो हत्यार दिये हैं जिसकी बदलों तो यह लड़ाई में जीत पाया अगर आप मुझे पढ़ाती नहीं तो यह जाहिल गंगराम कुछ भी न कर पाता चलिए माल दिया क्यू मैंने तीन-ज़ार दिन से त्यार करकते रखा यह कुंदियो को कि मेरी तरफ से यह काम में कभी नहीं करूंगा इसे मैं कैसे में अगाश्राय नारेक्तिश और मेरे हो छुए ठरिए वाने करने मुझे माफ कर देंगी और मेरे पात इंक हो कर दो अरे चलती करो भाई उसके आने का पहले शुरू होगा कराई अरे फिकर मत करिए गुरू जी तब हो जाएगा अरे कितना बज़े पहुंचेंगे भाई जी अरे नाव बज़े को पक्ता हवाई एटेप में हवाई जाज पहुंचेगा और उसके पास तुई घंटा लगीगा तुई घंटा का है गाड़ी तेज चलेगा तो तेड़ घंटे में पहुंच सकते हैं खबर किये ते साड़े दस या ग्यारा बज़े का पहुंच जाएंगे ताइम का हुआ है बदरी घड़ी ठीक चल रहा है ना अरे बदरी रेडियो से गड़ी मिला के रखते हैं का करिए आपको हवाई जाज नहीं ना पकड़ना है हवाई जाज अरे उससे भी तेज भागने वाले समय को पकड़ना है पल पल मूरत बदल रहा है अरे भाई बढ़ा जल्दिलो लो भाई आती दो ले लो लेँड़ा। साधना जी, यह हमारी माई है, जी पे रहो, अजनती यह कौन है, कुंती, कुंती, यह है साधना जी, जिनके बारे पूछा करती थी, परनाम, अर परनाम का, गले मिलिया, अब प्यारे विसेसन, जाव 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 सामान उतार करें तो हमारे, घरी गाड़ी जाव रहे भाई, जी या पूरा मुंबई उठा के लाए हो कासाथ में, अरे भाई, किस के लिए काल आए हैं ये त जब मानुएति का प्तारा खुले का तब ना पता चलेगा, अरजुन के लिए काल आए हो, अर्जुन के लिये लाहा, याँ बंबई का टिकेट उसको हम साथ लेकर जाएंगे अर्जुनों रगू दिखा नहीं दे रहा अरे भईया वो तो अपने वही पूरा ने ड्रामा का नाटका रियल सल कर रहे हैं और का कर रहे हैं तो मैंने अब बंबई में गंगापुर का दूसरा इरा भी चमकेगा लो कीड़ा होगा तमने चमके अरे या आए आए क्या कर रहे थी कुटी कुछ चीजें विखरी पड़ी थी उन्हें समेट रहे थी मुझे था सब ठीक लग रहा है शायद तुम्हारे मन में कुछ बिखर गया है उन्हें वापिस लाओ सब समझ जाएगा कुछ बातें अपने बस में नहीं होती है उन्हें जितना समेटने की कोशिश करो उतने बिखरती जाती है मैं समझती हूं आखिर औरत हूं मैं भी तो अरत हूं इसलिए गंगाराम को तुम्हारे पास लाई हूं गंगाराम पहले भी तुम्हारा था और अब भी तुम्हारा यह लो तुम्हारे लिए इसमें क्या है यह तुम्हारी शादी के ल विवेट नृट तो करें अधिक्ये एट थिए खाइए और जी काते हैं आप हमारे इस गाउच मेहमान हैं अरे भी विसनपुर के रहने वाले हैं विसनपुर के आप तो हमरे पड़ोंची और रूड़ों तो बताईए एक आप है तो पर सो पहले बंबे पहुंच गए एक हम है जो अभी तक बंबे जाने को तरस रहे हैं अरे भाई बंबे लक्ष्पी की नगरी है जिसकी तकदिर में लिखी होगी वही पहुंचे का जैसे गंगा भाई तकदिर का सिकंदर है वो अच्छा एक बात बता अब अज़ी एक बात पताए यह आपको पोडूसर से जान पचा नहीं क्यों नहीं हम गंगा राम को फुल्वा कागा का का गंगा राम को सीधा पोडूसर के सामने लेजा खरा कर दिया और गोले गंगा राम नौटङ की के बाश्या है इन्हें फिर में काम दी लिएगा फि अरे महाराज देखने वालों की बोलती बंद हो गई थी डारेक्टर और प्रोडूसर इनकी एक्टिक देखके दंग रहे गए थे अरे फिर क्या अरे भाई सब किस्ते एक ही दिन में सुनोगे कल के लिए मिठाई नहीं रखोंगे क्या का एक करने से का ही होता और जो जम करना ही नहीं चाहेंगे तो कुछ होगा का अरे इस बात का सक्चा due to the अफ़िखंगराम तुमने तो वाकई गंगापूर का नाम रोषंट कर दिया है हम लोगُं का सरूचा कर दिया है अरे मुख्या जी जो आप लोगों ने करवाई वही न हमने किया हम सच कहते हैं जब भी हमारे सामने अंधेर आ जाता था तो हम आप लोगों की याद कर लेते थे अब नए होसले के साथ फिर मैदान में कूच जाते थे अरे भाई जी आपने तो ऐसा आजुबा करके दिखा दिया कि किसी दूसरे के लिए तो करना दूर अरे बिश्मास करना भी मुश्किल है ये बात है और हां लगता है पढ़ाई पर बहुत मेरत करना पड़ा अरे ये करिश्मा तो साथ ने जी कहा है एक जाहिल को समझदार बन जी अब तो हम सिक्षा के प्रचार के हिमाईती भी बन गए हैं हम तो चाहते हैं कि सब लोग पढ़ाएं साबास देखा अक्षा चावल है अपना गंगाराम पकने पर गम-गम महता है अरे कहां से आ रही हैं गांग घूमने गई थी कैसे लगा बहुत अच्छा सब लोग इतना प्यार दे रहे हैं कि हर अपना घर लग रहा है अरे तुम भी तो गंगापुर वासियों को आपने जैसी लगती हो जानती हो क्यों क्यों क्योंकि सब लोग जानते हैं कि तुम गं दुमाद यह गंगाराम की पहचान नहीं कराई कि बलकि शिक्षक होने का शौक भी पैदा किया है सभी दला कवा सका है आप लेल्का 32 वह तो टीवी पर प्लोग्राम आय था ना म समय अब और बाकी सब कष्ळ Hill समझ गए अच्छा शूनो सुनो तुम लोगों के आने की खुसि में हम लोगों ने एक जशन रखा है अच्छा और जशन में क्या करेंगे तो जशन में ही देख लेना यह है यह हमुरे गाउं का मंदिर है मैंने यहां मनत मांगी थी कि जब हमरे गंगा जी के सारे अर्मान पूरे हो जाएंगे तब हम यहां लड्डू चढ़ाएंगे लड्डू तो चढ़ा लेना लेकिन बाद में फिर चढ़ाना पड़ेगा सो कहे अभी गंगा जी के अर्मान कहां पूरे होए है क्यों इतना सब कुछ तो दे दिया हनुमान जी अब और क्या चाहिए हनुमान जी ने तो दे दिया लेकिन वो ये करमान अभी भी पूरा नहीं हुआ है कौन सा गंगा राम जी आप ही इसे बताईए आज तो मैं हनुमान जी को साफ साफ कह दूंगा क्या कि मेरी चीज मुझे दिलवादे दाथ बताईए हमारे मुमान जी कैसे लगे थोड़े दुखी लग रहे हैं दुखी क्यों कि कह रहे हैं गंगा राम जी बहुत सुस्त है अपनी चीज मांग कर भी हासिल नहीं कर रहा अरे इस बाहर तो अपनी चीज लेकर ही बंबई जाओंगा सच हे पवंसु इनकी मुराद पूरी करें पनी जी जुन नहीं दिखाई दे रहा है प्यारे को मोट साइकल पर अपने घर ले गया यह बड़ा मखन लपेट रहा है सुचता होगा गंगाराम तो मदद करेगा नहीं अरे प्यारे पक्का उस्ताद है वो उसके जासे में नहीं आएगा अरे भाई कहां तक पहुंच है अरे सब ठीट है मुख्या जी देखिए ना कि सबको खबर कर दिया ना सब को कि है गुर जी आप देखना जलसा बड़ी धूम धाम से होगा हो ना ही चाहिए कि भाई और बेहनों आप लोग शांती से बैठ जाईए बैठ जाईए आप लोग शांती से अ ह pencils का दीन हमारे लिए बहुत खुशिका और शुब दिन आप के जल्से में mbडना जी ने गंगापूर और गंगापूर के गंगाराम का मान बढ़ाया है पन्सेपर हम गंगापूर वाश्वाषि ओं की तरप से अपने कलाकार गंगा राम का तुद्धे से स्वागत करते हैं तालिया अब हम हमारे गुरु जी से निवेदन करेंगे कि ओमाईक पर आकर अपनी तरफ से कुछ शप्त कहें आईए गुरु जी कि भाईयो अब बहनो आप सब तो जानते ही हैं कि गंगापुर के गंगाराम आजकल बंबबई की फिल्वी दुनिया में अपना नाम रोशन कर रहे हैं गंगाराम अब बहुत बड़ा एक्टर हो गया है इतना बड़ा एक्टर होकर भी गंगाराम अपने गाव को और गाव आशियों को नहीं भूला हमको तो नाज है अपने गंगाराम पर पुख्या जी अब आप भी कुछ शब्त कहें हमारे गुर जी प्यारे जी साधना जी और कलाकार गंगाराम जी और बहनों और भाईयो जैसा कि आपको मालूम है गंगापूर के इतिहास में आज का दिन अमर रहेगा आपको यह भी मालूम है कि गंगाराम गाव में क्या थे और मुंबई में क्या है गंगाराम की यात्रा को शुरुवात कराने में और उनको मंजिल तक पहुचाने में दो लोगों का बहुत बड़ा योगदान है गाव से यात्रा शुरू कराई हमारे गुरुजी महादेव परशाद विश्वकर्मा ने और मुंबई में रास्ता दिखाया साधना जी ने बड़े सवभाग की बात है कि आज साधना जी हमारे बीच मौजूद है साधना जी पूरा गंगा पूरा आपका आभरी है आपने हमारे गंगा राम को पारस की तरह चुकर सोना बना दिया और मैं अपने नवटंकी के गुरुजी को परणाम करता हूँ कि उन्होंने गंगाराम को नवटंकी का बाच्छा बनाकर मुंबई का रास्ता दिखाया जिश्वेश्वर अब मैं साधना जी से निवेदन करूंगा कि वो माईक पर आकर हम गंगापुर वासियों के लिए एक कुछ संदेश दे आईये साधना जी आदर्मिय मुख्या जी और भाईयों और बेहनों गंगाराम जी की सफलता की जितने खुशी आप सबको है उतनी ही खुशी मुझे भी है मुख्या जी ने जो मेरी तारीफ की है वो दरसल गंगाराम जी की है मैंने कुछ नहीं किया है सिर्फ गंगाराम को पढ़ाई शुरू करने के लिए राजी किया है बड़े उम्र में सब आप सब भजन पुजन सीख सकते हैं तो पढ़ना क्यों नहीं सीख सकते हैं गंगाराम ने सीखा, आगे बढ़े और उसी पढ़ाई के बल पर वो हासिल किया जिन पर आज आप सब लोग को गौर्व महसूस हो रहा है कोई भी गंगाराम बन सकता है अगर उसमें दृष संकल्प हो गंगाराम जैसा मैं गंगाराम जी को और गंगापुर वासियों को और गंगापुर को परणाम करती हूं ahl और अब दिलखाम के बेटिए बारिये हमारे हमारे हमकते कलाकार गंगा रामजी की आई ए गंगा राम जी हुआइए जद्यों हरा जयो है त्यारे भाईयों बेहनों मुख्या जी पूजी गुरु जी साधना जी और हाँ बद्द्री विसेजर अब जो बच गए हैं वो जिनका नाम नहीं ले पा रहे हैं वो सब लोग है है हम यहां आज कुछ कहने नहीं करने आये हैं हमारे पास जोटी आज यहां वी हम पर है वो सब विद्राइड कर चमतकार हो है की हम आकशियmara है कुछ ना कर पाते हैं जिद्या का महत्व हमको आज समझ में आया है इसलिए हम चाहते हैं कि हर अशक्ती जीवन पर जिद्या का प्रकाश डालने की कोशिक करूं आज मैंने एक संकल्प किया है मैं एक प्रतिज्या पत्त्र लिखकर लाया हूं जो आप सब के सामने पढ़ना चाहता हूं आज के बाद रंगापुर में एक भी बच्चान पड़ नहीं रहेगा है हमारी कोशिश यह होगी कि छोटा हो या बड़ा हमारे गाओं का कोई भी रखती अशिक्षित नहीं रहेगा देखा माई क्या फर्राटे से पढ़ रहे हैं आज से मैं अपनी कमाई का सांट प्रिश्य एक हिस्ता सिख्षा के प्रशार प्रसार पर खर्च करूंगा अपने गाउं का स्कूल का विकास करमें ऐसा बना देना चाहता हूं इस में सिर्फ गंगापुर के नहीं बलके आस पास के गाउं के बच्चों को भी शिख्षा प्राप्त हो सके और महानकार के शुबारम के लिए मैं एक लाख रूपे का चेक मुख्या जी को प्रदान करना चाहता हूं मुख्या जी ये लिजिए फीता काट कर इस्कूल का उधगातन करें साधना जी इस नए इस्कूल के उधगातन के सही हगदर आप हैं क्योंकि गंगा को आपने ही सही मार्क दर्सन दिया इस फीते को काट कर इस गाव को शिक्षा की नई दिशा दे जैसी आप लोगों की इच्छा गंगा पुर्वासियू से इतना अपनापन पाकर मुझे बहुत खुशी हुई वा गंगा यह काम करके तो तो हमारे छाटी और चवड़ी कर दिया है अरे तो को हमरी उमर लग्जर राच्चा अगा हम सब लोग यह जाने के लिए उत्सुख हैं कि विद्याले का नेक विचार तुम्हारे मन में कैसे और क्यों आया अपने अनुभव से हम लोगों का दो बच्पन से मैं अपनी माई के मूँ से सुनता आया हूं कि पूत सपूत तो का धन संच है और पूत का पूत तो का धन संच है लेकिन इसका अर्थ मुझे बाद में समझा आया जब मैं पढ़ लिग गया सपूत की चाह सभी को होती है लेकिन पूत सपूत तभी बनता है जब उसमें सुमती हो और सुमती आती है शिक्षा से व्यक्ति के विकास के लिए शिक्षा उतनी ही ज़रूरी है जितने की मा का दूद आज मैं जो भी बन पाया हूं वो सब शिक्षा की बजए से सादना जी ने जिस दिन मुझे शिक्षा का महत्तों समझाया और मुझे समझाया मैं उसी दिन यह संकल्प कर लिया था कि गंगापुर में एक स्कूल बनवाँगा ताकि शिक्षा का प्रसाद मैं घर-घर में बा तो आये हम सब लोग मिलकर संटल पिले कि शिक्षा ही हम्रें जीवन का मुरू देश्च से होगा सिक्षा से शुमति और जीवन में प्रगति सिक्षा से दुल्मती और जीवन में दुल्मती शिक्षा से दुल्मती जीवन में दुल्मती गंडापुर्टा गंडारा गंडापुर्टा गंडारा एक नंबरी कलाकार है नामी है नोटन की बाज बड़े बड़े सपने वो देखे जाने माने गाहों समाज कितना भी हो जाए नाम बने नहीं वित्या बिनकाम कितना भी हो जाए नाम बने नहीं वित्या बिनकाम कहता है भई गंडाराम गंडापुर्टा गंडाराम गंडापुर्टा गंडाराम गंडापुर्टा गंडाराम गंडापुर्टा गंडाराम झाल झाल